Hello and welcome to Sports Tak Sports Tak family, स्वागत है आप सभी का। साल का आखिरी दिन है और हमारी अवार्ड नाइट तो नहीं कहेंगे इसे, हम अवार्ड मॉर्निंग कहेंगे। तो अवार्ड मॉर्निंग लेकर हम सुबह सुबह आपके साथ जुड़ चुके हैं और आप आपने हमारी स्पेशल सीरीज में देखे अलग अलग जो हमने इस साल के अवार्ड्स एक तरीके से बताए हैं कि कौन रहा test cricketer of the year, कौन रहा ODI cricketer of the year, और अब बारी आती है overall cricketer of the year. तो ये आप पीछे जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये थे test cricketer of the year के जो दावेदार रहे थे और इनमें से जो विनर बनकर निकले थे वो थे उस्मान ख्वाजा। उस्मान ख्वाजा वो खिलाड़ी रहे थे जिनको test cricketer of the year हमें लगा कि, और आप सभी लोगों ने भी कमेंट सेक्शन में चाहे हो या कहीं पर भी जो हमसे बातचीत हो पाई आपकी, आपने बताया कि बिल्कुल आपकी भी चॉइस उस्मान ख्वाजा हैं। फिर आई थी बारी ODI cricketer of the year की, जहां पर आप सभी लोगों ने भी देखा कि किस तरीके से वहां पर परफॉर्मर्स बड़े बड़े थे, लेकिन विराट कोहली, किंग कोहली, जिस तरीके का उनका साल गया है, जिस तरीके का उन, उनका कमबैक हुआ है, और ये वीडियो आपने कल देर रात देखा भी होगा, अगर नहीं देखा तो वो भी देखें कि कैसे वो सेल्फिश टैग उनके साथ जोड़ा गया और उसकी रियलिटी क्या है और क्यों हर एक टीम चाहती है विराट कोहली जैसा सेल्फिश खिलाड़ी। लेकिन अब बात करें cricketer of the year के कंटेंडर की, तो ये जो test cricketer of the year आपके सामने थे, इसमें आपको दिखे होंगे एक Travis Head, इसमें आपको pat Cummins नहीं दिखे थे, लेकिन pat Cummins भी उसके दावेदार एक तरीके से थे। और अब cricketer of the year की बात करें तो यहां पर आमने सामने आप देख सकते हैं, एक तरफ वनडे WORLD CUP लिए हैं pat Cummins, दूसरी तरफ वो खिलाड़ी जिसने वनडे WORLD CUP जिताने में ऑस्ट्रेलिया को बहुत ही ज्यादा अहम भूमिका निभाई, वो है Travis Head. तो घूम फिर कर बात आती है इन दो खिलाड़ियों की। pat Cummins ने WTC फाइनल जीता बतौर कप्तान, उस फाइनल के सबसे बड़े सितारे रहे Travis Head. pat Cummins ने वनडे WORLD CUP जीता बतौर कप्तान, उस फाइनल के सबसे बड़े सितारे रहे Travis Head. न सिर्फ फाइनल बल्कि सेमीफाइनल में भी, यानी कि सेमीफाइनल और फाइनल दोनों में वो खिलाड़ी जो है बड़ा एक दावेदार बनकर निकला, सबसे बड़ी परफॉर्मेंस भी दी उन्होंने वहां पर, और वो जो है अपने नाम खिताब लेकर गए थे प्लेयर ऑफ द मैच का, सेमीफाइनल फाइनल दोनों जगह पर जो हम बात कर रहे हैं। अगर आप WORLD CUP छोड़े, WTC फाइनल में भी जिस तरीके की परफॉर्मेंस उन्होंने दी है, तो ये अब फाइनली वर्डिक्ट ये निकला कि वो खिलाड़ी जो cricketer of the year बनता है इस साल वो है Travis Head. Pat Cummins no doubt बड़ी जबरदस्त परफॉर्मेंसेस साल जो खत्म भी किया है उन्होंने, उन्होंने पांच पांच विकेट जो है दोनों पारियों में पाकिस्तान के खिलाफ लिया और एक ऐसा टेस्ट मैच जो शायद ऑस्ट्रेलिया की पकड़ से फिसल रहा था उसको वो जीते, पर Travis Head की परफॉर्मेंसेस को मैच करना मुश्किल है। अब इनकी परफॉर्मेंसेस को मैच करना क्यों मुश्किल है ये आंकड़ों के जरिए आपको बताते हैं और फिर आपको समझाते हैं, क्योंकि pat Cummins को शायद आप एक्सपेक्ट भी करते हो कि ये उतनी बड़ी परफॉर्मेंसेस देंगे, लेकिन Travis Head के साथ इतना ज्यादा आप नहीं एसोसिएट करते थे। स्पेशली रेड बॉल में एक वक्त पर तो बड़े ज्यादा सवाल होते थे, लेकिन बीते कुछ समय से अगर आप देखें, पिछले दो ढाई साल अगर आप देखें तो वहां पर Travis Head ऑस्ट्रेलिया के ऑल फॉर्मेट सबसे इंपैक्टफुल बल्लेबाज आपको नजर आएंगे और जहां से pat Cummins को कप्तानी मिली थी, बतौर कप्तान जो उनकी शुरुआत भी हुई थी, उस एशेज में भी पहले मैच में नो डाउट ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को सस्ते में आउट किया था, लेकिन Travis Head की पारी को मत भूलिए। Travis Head की वो पारी थी जहां से वो एशेज एकदम से खड़ी हुई और ऑस्ट्रेलिया ने जबरदस्त परफॉर्मेंसेस उसमें देना शुरू किया। और इस साल की परफॉर्मेंसेस टेस्ट में अगर आप देखेंगे Travis Head की दोबारा मुकाबलों में तेईस इनिंग्स, नौ सौ उन्नीस रन, इकतालीस दशमलव सात सात का एवरेज, पांच पचास है, एक शतक, बेस्ट एक सौ तिरसठ, स्ट्राइक रेट देखिए आप पिचहत्तर दशमलव पांच सात, यानी कि ये खिलाड़ी क्रीज पर रहा तो किसी भी मैच का रुख जो है पलट सकता है। और ऐसा ही इन्होंने किया WTC फाइनल, जो बेस्ट स्कोर इनका आया है वो भी WTC फाइनल। और इतनी जबरदस्त परफॉर्मेंस होने के बावजूद हैरानगी थी कि बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में ऑस्ट्रेलिया के सेलेक्टर्स ने इनको पहले मुकाबले में टीम से बाहर रखा था, जिसकी बड़ी आलोचना भी हुई, लेकिन उसके बाद वो टीम में आए भी और इंपॉर्टेंट परफॉर्मेंसेस भी कुछ दी थी ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। अब बात करते हैं, ये तो Travis Head की आपने देखी परफॉर्मेंसेस टेस्ट की, अब बात करते हैं कि ओडीआई में उनका साल किस तरीके के रहा। ओडीआई में अगर आप देखेंगे तेरह मुकाबले, तेरह पारियां, पांच सौ सत्तर रन, इक्यावन दशमलव आठ एक का औसत, तीन उनकी अर्ध, हाफ सेंचुरी रही, अर्धशतक रहे और दो शतक, स्ट्राइक रेट एक सौ तैंतीस दशमलव एक सात, बेस्ट एक सौ सैंतीस रन। एक बार फिर से बेस्ट जो है बड़ी स्टेज पर उनका आया। और ये मत भूलिए WORLD CUP जो साल का सबसे बड़ा इवेंट था, वहां पर Travis Head टीम में जरूर थे लेकिन इंजर्ड थे। वो बायलैटरल सीरीज जो साउथ अफ्रीका में खेल रहे थे, हाथ पर लग गई थी, फ्रैक्चर था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने अपनी टीम में बनाए रखा और टूटे हाथ से संघर्ष करते हुए जब ये वापस आए पहले ही मैच में धमाका, और ऑस्ट्रेलिया की तस्वीर भी उस मैच से बदल गई थी। धर्मशाला में बड़ा जबरदस्त शतक लगाया था न्यूजीलैंड के खिलाफ, उसके बाद रुके नहीं, एक के बाद एक परफॉर्मेंसेस दी। और ये WORLD CUP के उनके आंकड़े देखेंगे अगर आप तो छह मैच छह पारियां, तीन सौ उनतीस रन, चौवन दशमलव आठ तीन का एवरेज, एक अर्धशतक, दो शतक, स्ट्राइक रेट भी जबरदस्त और बेस्ट तो शायद इस साल जो हम कहें पैट, pat Cummins को जो ट्रॉफीज दिलवाई और भारत से ट्रॉफीज जो छीनी, वो काम जो Travis Head ने किया, इसीलिए वो बनते हैं cricketer of the year. और Travis Head जो हमने बताया, ये तो उनका बल्ले से हमने बताया, लेकिन सेमीफाइनल में दो अहम विकेट भी साउथ अफ्रीका के खिलाफ जो मुकाबला जहां पर पार्टनरशिप लग रही थी, क्लासन और मार्को येंसन को एक ही ओवर में Travis Head ने आउट किया था और वहां पर ऑलराउंड परफॉर्मेंस के लिए इनको प्लेयर ऑफ द मैच वहां भी मिला, फाइनल में भी मिला। और ये सब तो रही इनकी परफॉर्मेंसेज जो बल्ले और गेंद से कही। आ, ये ना भूलिए जो रोहित शर्मा का शॉट था, जब रोहित शर्मा ने ग्लेन मैक्सवेल को निकल कर वो शॉट मारा, Travis Head का वो कैच, वो कैच अगर आप देखेंगे तो डिफाइनिंग मोमेंट्स आ जाएगा ऑस्ट्रेलिया के लिए और हमारे लिए इंडियन फैंस के लिए वो आएगा हार्ट ब्रेकिंग मोमेंट्स में से एक, क्योंकि वही था कि रोहित शर्मा पंद्रह बीस गेंद और अगर रुक जाते क्रीज पर तो उस मैच की तस्वीर शायद कुछ और ही होती। तो Travis Head जो उन्होंने एक तरीके से थ्री डी शो हम बात करते हैं, जो उन्होंने थ्री डी शो दिया है, अक्रॉस फॉर्मेट्स जो शो दिया है, T20 उतने ज्यादा मौके थे नहीं और इस साल T20 की इसलिए हमने परफॉर्मेंस की बात करी भी नहीं, लेकिन अगर T20 cricketer of the year कोई बनता है तो एक बार फिर से हमारे स्काई दादा सूर्य कुमार यादव जो T20 में सुपर हिट हैं वही रहेंगे और cricketer of the year का खिताब जाता है Travis Head को, जिन्होंने सिंगल हैंडेडली कह सकते हैं जो परफॉर्मेंसेज दी हैं वहां पर एक एक को आप कह सकते हैं कि पीछे छोड़ दिया। pat Cummins ही सबसे क्लोज आते हैं उस कंपटीशन में, क्योंकि बतौर कप्तान इवन उन्होंने भी जो WORLD CUP की परफॉर्मेंस रही, ODI WORLD CUP as a white ball bowler step up किया। श्रीलंका वाला अहम मुकाबला जहां पर जो ऑस्ट्रेलिया की टीम थी फंसी हुई थी, फिर पाकिस्तान वाले मैच में अहम स्पेल उनका डालना, न्यूजीलैंड वाले मैच में अहम स्पेल डालना और फाइनल में कप्तानी का वो फैसला टॉस जीत कर जो उन्होंने लिया कि रन चेज करेंगे और फिर जो गेंदबाजी करी, तो बहुत क्लोज कॉन्टेस्ट था। लेकिन मुझे लगता है कि Travis Head शायद इस तरीके का साल pat Cummins की जो करियर में हो दोबारा आते रहेंगे, लेकिन Travis Head जैसा प्लेयर थोड़ा सा हाई रिस्क प्लेयर होता है तो उनके लिए रेप्लिकेट करना थोड़ा मुश्किल होगा। पर हो सकता है इसमें जो आप देखें तस्वीर में बहुत जल्द एक तीसरी तस्वीर ऐड हो और वहां पर Travis Head आपको T20 WORLD CUP के साथ खड़े नजर आए, क्योंकि इस प्लेयर में वो काबिलियत है। तो 2024 T20 WORLD CUP में भारत और दुनिया की तमाम टीमों को इस खिलाड़ी से बचकर रहना होगा और उनका सीक्रेट है इनकी मूछों में, क्योंकि जब जब ये मूछों में होते हैं तो अच्छे अच्छों की ये बैंड बजा देते हैं। तो ये थे cricketer of the year साल के, और इसी तरीके से साल के आखिरी दिन भी हम आपके साथ बने रहेंगे। कवरेज रहेगी आपके लिए, स्पेशल प्रोग्राम है रात को नीरज चोपड़ा का एक घंटे का इंटरव्यू। तो अगर आप इंडियन स्पोर्ट्स को सेलिब्रेट करना चाहते हैं, नीरज चोपड़ा की परफॉर्मेंस को सेलिब्रेट करना चाहते हैं, तो ज़रूर देखें वो पूरा डिटेल इंटरव्यू, उनकी ज़िंदगी के बारे में सारी चीज़ें नीरज चोपड़ा खुद बता रहे हैं, तो मिस मत करिएगा। ये वीडियो इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।